बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, astro tak में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। होली मनाने के पीछे क्या है पौराणिक कथा, आपको कथा बताते हैं और इस कथा में क्या संदेश छिपा हुआ है ये भी बताते हैं। तो देखिए, इस बार जो होली का त्योहार है ये 17 मार्च को होलिका दहन होगा और 18 मार्च को रंग खेला जाएगा। हर साल जो होली का त्यौहार है फाल्गुन मास की पूर्णिमा तिथि को मनाया जाता है। तो इस बार 17 मार्च को होलिका दहन और 18 मार्च को रंग खेला जाएगा। तो क्या है पौराणिक कहानी होली के पीछे? ऐसा वर्णन मिलता है धर्म ग्रंथों में कि एक हिरण्यकश्यप नाम का राक्षस राजा था, वो खुद को भगवान समझता था। उसका एक पुत्र हुआ प्रहलाद। प्रहलाद भगवान विष्णु का बहुत बड़ा भक्त था, परम भक्त था। हिरण्यकश्यप को ये पसंद नहीं था कि उसका बेटा प्रहलाद जो है भगवान विष्णु की पूजा करे, तो वो प्रहलाद को रोकता था कि तुम भगवान विष्णु की पूजा ना करो, सारे मेरे राज्य के लोग मुझे ईश्वर मानते हैं और मेरा पूजन करते हैं, तो तुम भी मेरा ही पूजन करो। लेकिन प्रहलाद को अपने पिता की बात नहीं जमती थी, नहीं अच्छी लगती थी और वो पिता की बात नहीं मानता था। इस वजह से हिरण्यकश्यप बहुत परेशान था और उसने निश्चय किया कि वो अपने बेटे को सबक सिखाएगा। वो अपने बेटे को इस चीज़ का दंड देगा कि वो उसकी बात नहीं मानता है। सारे राज्य के लोग उसकी बात मानते हैं, लेकिन उसका खुद का बेटा उसकी बात नहीं मानता। तो इससे वो बहुत नाराज़ हुआ और उसने एन केन प्रकारेण अपने पुत्र को मारने के लिए साजिश रची, लेकिन वो उनमें सफल नहीं हो पाया। फिर उसने एक बड़ी साजिश रची। जो हिरण्यकश्यप था उसकी बहन होलिका को ऐसा वरदान प्राप्त था कि वो आग में नहीं जलेगी, तो उसने अपनी बहन होलिका की मदद ली, षड्यंत्र रचा कि तुम मेरे पुत्र प्रहलाद को अपने गोद में लेकर के आग में बैठ जाना, क्योंकि तुम्हें आशीर्वाद प्राप्त है कि तुम आग में नहीं जलोगी तो तुम बच जाओगी और मेरा पुत्र जल करके भस्म हो जाएगा। होलिका ने भाई का साथ दिया और फाल्गुन मास की पूर्णिमा तिथि को आग जलाई गई बड़ी सी, उसमें होलिका अपने भतीजे को, हिरण्यकश्यप के पुत्र प्रहलाद को लेकर के बैठ गई। देखिए विडंबना कि जिसे वरदान प्राप्त था कि जो आग में नहीं जलेगी, जो फायर प्रूफ थी, वो होलिका आग में जल गई और जो भगवान विष्णु का भक्त प्रहलाद था वो बच गया।
तो इस तरीके से ईश्वर की कृपा होती है, भगवान विष्णु की कृपा से प्रहलाद बचे थे और भगवान विष्णु ने होलिका को दंड दिया था कि यदि आप गलत रास्ते पर चलेंगे तो उसका गलत परिणाम ही मिलेगा, चाहे आप कितने भी समृद्ध हों, कितने भी सामर्थ्यवान क्यों ना हो। तो होलिका को एक आशीर्वाद मिला था कि वो आग में नहीं जलेगी, लेकिन उसने उस आशीर्वाद का गलत प्रयोग किया, उस वरदान का गलत प्रयोग किया, किसी को मारने के लिए प्रयोग किया, इसीलिए वो वरदान फलित नहीं हुआ और होलिका की मृत्यु हुई आग में जलकर। और भक्त प्रहलाद, जिसको कोई ऐसा वरदान नहीं मिला था कि वो आग में नहीं जलेंगे, वो लेकिन वो आग से बच गए। तो ईश्वर की कृपा से भक्त प्रहलाद बचे थे। और ये कहानी हमें सिखाती है कि हमें हमेशा अच्छाई का साथ देना चाहिए, हमेशा सच्चाई के मार्ग पर चलना चाहिए, बुराई का साथ नहीं देना चाहिए, बुराई के मार्ग पर नहीं चलना चाहिए। तो यही सीख हमें ये होली का त्यौहार देता है कि जितनी भी हमारे अंदर नेगेटिविटी है, बुराई है, उस सब को हम इस होली रूपी आग में समर्पित कर दें और नई अच्छाइयों के साथ अपना आगे का जीवन शुरू करें। तो ये होली का पर्व आप सबके लिए बहुत शुभ हो। नमस्कार।